नमस्कार अपना उत्तर प्रिदेश देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ प्रियंका तिवारी गोरखपुर से खबर है गोरखपुर जनपत के सिंकरी गंज थाना शेत्र के कट्या में हवाई फाइरिंग से हडकंप मच गया भरती के तैयारी में दोड लगा रहे यूवकों में किसी बात को लेकर कहा सुनी हो गई जिसमें एक पक्ष दूसरे पक्ष के दर्वाजे पर चड़ गया जिसमें दोनों पक्ष आमने सामने आ गए ग्रामीनों की भीड एकठा हो गई एक पक्ष ने हवाई फाइरिंग कर दह पहिशत फैला दी है इस दौरान इट पत्थर चल गए फाइरिंग से दो लोगों की गोली लग गई है जिनको इलाज के लिए बढ़ती करवा दिया गया है कि यहां कि खुर्षेज में भरती होने के लिए बच्चे तैयारी करते हैं कि इस गाउं के बच्चे भी का टहरा जगह कोई है जहां जाते हैं वहां दोडते हैं अपशन अभ्यास करते हैं वहीं बेद प्रकाषे बेदgender कर दो कि और चांता फिर अपने घर आ गए तो बेदPतरकास के घर पर जयहिंद पक्ष को अभूण फिर बेद प्रकास पक्ष के लोग भी अग्रिसिव हुए गाउवालों ने बीच बचाव कर दें फिर दोनों लोग दो तरफ हो और कहीं किसी तरह को पुलिस को या UP 112 को कहीं कुझी सुचना नहीं दी फिर बेद प्रकास पक्ष के लोग अपना दूद अगरा का कारोबार करत गए तो जहिंद पक्ष के लोगों ने फिर दोनों और से लड़ाई जगडा की बात आई एक दूसरे को पर पत्थर भी मारे और जहिंद पक्ष से एक विक्ति ने जो बताया जा रहा है कि बीच एशेप के सर्विसमेन है वो अपनी लाइसेंसी पिस्टल सुनुन दूद र अगली खबर है बतादे की बीडिये और बिल्डरों की मिले भगत से अवैद निर्माण जोरू पर चल रहा है जनपद के चौक, कुतवाली, नरिया, भेलूपूर, आदंपूर, आदी, वाडों में अवैद निर्माण का कार जम कर चल रहा है कानपूर से अगली खबर है बतादे की मर्चेंट नेवी में तैनाच 26 क्रू मेंबर को गिनी देश के द्वारा पकड़े जाने का मामला सामने आया था बतादी की कानपूर के गुविंद नगर निवासी, रोशन अरूडा, समीत, अन्य क्रू मेंबर को बचानी के लिए सडक पर उनके परिजन उतर आये हैं और पियमोदी से न्याय की गुहार लगाई है सिर्फ माननी परदान मंतरी, श्री नरेंदर मोदी जी और माननी श्री योगी अधित नाजी से यही प्रार्थना है कि हमारे देश के सारे बच्चे क्या सारे जितने भी 26 क्रूव हैं और देशों के भी हैं सब को वापस सकुशल यहीं सही वापस बेह दिया गया सै आपकी बात इस तरीके करो हैं क्या बता रहे हैं सार हमारी जो बात हुई है उनसे ब atual बद यहीं है कि गुहार कर रहा है कि बस हम को वापस बुलाओ किसी तरीके लोगी मापस कब दो किया लगता में डेशा क्या गुहार लगा रहे हैं बस यह गुहार है हमारी उनसे की आगे भी वो काफी बच्चों को बाहर से ले किया है हमारे बच्चों को भी संभल में दलित मुस्लिम गठ जोड का फार्मूला लेकर पहुचे बियस्पी नेता इमरान मसूद ने कहा कि मुसल्मानों ने सपा को वोट दिया मगर सपा के मूल वोटर ने वोट नहीं दिया मुसल्मानों पर हो रहे जुल्म के लिए अब सिर्फ दलित मुस्लिम गठ जोड ही विकल्प हैं उन्होंने कहा कि यूपी में बियस्पी के 30 सीट जीतने पर मायावती प्रधान मंत्री होंगी बाक रखूँगा भईया मैं अपना बात बोल रहा हूँ क्या नहीं हो रहा जल्म क्या जल्म नहीं हो रहा क्या मदरसों के नाम पर धंकाया नहीं गिया मुक्दमों को देख लिए किस तरह से जादा लिखे गए तो ये पार्टी उनकी जिम्मेदार है आजम साफ की लग जगा आ जाएंगे तो परदेश की तस्वीर बदल जाएगी करे तो चुएट करें तो हुछ नहीं कर रही ये जया बात हो गई परिवार को गन पॉइंट पर लेकर लूट का प्रयास किया हाला कि परिवार के शोर मचाने पर सभी बदमाश फरार हो गए ये पूरा मामला बुलंद शहर के खुर्जानगर कोतवाली छेत्र का है गटना ये हुई है साड़े तीन बजी का टाइम था और वो चारों यहां खड़े हुए ते चारों के हाथ में पिछ्टिल ती जैसे मैं हमारी सास कु दबा रखा तो उन्होंने बाहर की कुंडिल लगा दी थी अब मैंने जाकर शोर मचा का बाहर का दरवाजा खोल दिया तो तीनों मरत वो यहां से हट के वो मेरे पीछे पड़ गए और पिछ्टिल जैसे चलाने को हुए तो वो मिस होगी कार्टेज में ही निकला पड़ा था और सास को यहां दबा रखा था एक बहुत बाद में गया निकल के मतलब चार थे उनका इरादा लूट करने का था मतलब जालना का इसलिए हमारे कमरे का लॉप लगा हुआ वो उस उस कमरे में नहीं जा पाए इसलिए वो यहीं से वापस हो जाए बत्तम मैंने सोल मचाए का दरवाजा को राइबरेली के सिविल लाइन ओवर ब्रिज पर बाइक और साइकल आटो में भिड़न्त हो गई बाइक अगली खबर है बता दे कि यूपी ट्रक संचालक असोसियेशन ने ओवर लोड की समस्या समेत अन्यमांगों को लेकर बैठक का आयूजन किया जहां मीडिया से बात करते हुए ट्रक संचालक असोसियेशन के प्रदेश महामंत्री यार्पे सिंग ने कहा कि हम ओवर लोड ट्रक को नहीं चलने देंगे और ना ही चलाएंगे अब लोड ना हम चलेंगे और ना चलने देंगे मानिय मुक्यमंत्री की मंसा रहिए कि प्रदेश में ओवर लोड करता ही ना चले जिससे दुर घटनाए हो रही है और तमाम समस्याएं आ रही है उसको लेकर के औरो ने हाई लेविल आदेश भी दिया हाई लेविल और उनके साथ दलालों के साथ मिली है और इस बीच बड़ी खबर सामने आ रही है यूपी उप्चुनाव को लेकर हल्चल तेज है दिली में केंद्रियने तृत्वस से मिल सकते हैं भूपेंद्र चौधरी उप्चुनाव के प्रत्याशियों को लेकर हो सकता है मन्थन करज सकती है प्रत्याशियों के लिस्ट अपड़ना ने भूपेंद्र चौधरी से मुलाकात की है बता दे अपड़ना यादव के नाम को लेकर चर्चाएं तेज हैं प्रत्याशियों को लेकर मन्थन लगातार जारी है कल जारी हो सकती है प्रत्याशियों के लिस्ट वारणसी से अगली खबर है बतादे की रोहनिया शेत्र में दरोगा की हत्या का प्रयास और लूट का अपडेट सामने आया है दरसल इंस्पेक्टर रोहनिया विमल कुमार मिश्रा और हलके के दरोगा को पलिस कमिशनर ए सतीश गनेश ने सस्पेंड कर दिया है मैनपुरी से अगली खबर है समाजवाधी पाठी कार्याले पर पूर्वसांसत् तेजप्रताब यादव के द्वारा प्रेसवारता की गई जुसमें मैनपुरी में होने वाले लोकसभा उपचुनाव को लेकर चर्चा की गए समाजवादी पाटी ने लोकसभा उपचुनाव को लेकर राश्ट्री अध्यक्ष अखिलेश यादव की पतनी डिंपल यादव को चुनाव मैदान में उतारा है बता दे कि मैनपूरी में लोकसभा उपचुनाव को लेकर नामांग कर शुरू हो चुके हैं जो भी कुशिश ने परशाशन सब्सक्राइब कर देखा गया है कि सुप्रीम कोट ने भी लताड लगाई है कल आजम आमामला रहा हो और जितना चुनाव नजदीक आ रहा है सब कुछ हो चुका है फिर भी ये अपने अकरामक रवये से परेसान करने के समय पार्टी को एक सब्सक्राइब कर दिया है और अब आपको सीधे लिए चलते हैं वारणसी जहां पर सियम योगी क्या कुछ कह रहे हैं आप भी सुनिये के साथी वारणसी में माल्टी मोडर टर्मिनल जन्पत चंदोली वा मिर्चापुर में ब्रेट भलेच जन्पत गाजीपुर में इंटर मोडर टर्मिनल का विकास भी इसके मात्यम से क्या जा रहा है इंटर मोडर टर्मिनर पर सड़क प्रिवान के मात्यम से उत्पादों को पहुचा करके उन्हें हम इंलेंट वाटर वे के मात्यम से उनका एक्सपोर्ड कर सकते हैं और आज जो सम्वामनाई उत्तर प्रदेश जैसे राच्य में पंदा ही है कि फ्रेट कोरिडोर इस्टन एड वैस्टन फ्रेट कोरिडोर दोनों उत्तर प्रदेश से होकर के बुजर रही हैं दोनों का जंशन उत्तर प्रदेश के अंदर वोड़ागी में जहां पर हम लोग बड़े पैमाने को मल्टी मॉडल नौजस्टिक हब और ट्रमिनल हब के निर्माण की कारवाई को आगे बढ़ा रहे हैं इसके साथ ही उत्तर प्रदेश में आदने प्रदान मंत्री जी के विजन और उनके मारक खरसन और रहतित्तों में यह कनेक्टिविटी बहतर हुआ है सड़क परिवहां के छेत्र में भी हम लोगों ने इंफ्रस्ट्रक्चर के डवलम्मेंट के लिए बहुत बढ़ा कारे किया उत्तर प्रदेश वर्तमार में 12 से 30 एक्स्प्रेस हाईवेज के साथ ही भारत सरकार के सयोग से सभी हाईवेज को खोर लेन और सिक्स लेन के बिर्मार की पिसा में तेजी के साथ कारे कमरा आए ereye स्वॉफ्ख़ से आत्म renew eing souvent और भारत की प्रिकल्पना को साकार करने और थामंद्री दीके मिजन को जमीनी दहाता पर उतारने में इससे मभ़ब मिलेंगी आज किस उसर पर आज का दिन 20 इंत्य उसर की इत्राट से गन्त मेहत्वन कौन है Windows मेहत्वन पूल यह है किन्स přेत नहीं वह कर दो को कर diplo बलकि इसके मात्यम से हम किरसी उस बात को क्योंकि उत्तरग्देश हात्या में देश के अंदर नंबर एक पर है उत्तर्गदेश दुख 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 हम लोग यहां पर अपने नदाता किसानों को उनकी आमतनी को कई गुना बढ़ाने की मार्थ्यम से उनकी उत्तात को अंतराश्किय वाजार तक पहुंचाने में इनलैन वाटर वे मेंतोपुड घुमिका का निर्वान करना है और कर सकता है इसके साथ ही यहां हमारे लिए सुकम मार्थ्यम भी पनेगा उत्तर प्रदेश के वन डिश्टिक वन प्रोड़क्ट से बने भे उत्तात को अंतराश्किय वाजार में पहुंचाने का सौभाई खुब से एक महत्तपूर्ण कारिक्रम का सुहरम हुआ है मैं इसके लिए पर फिर से उसकत देस VASda की उसे अगैनẩे प्रदान मन्तरी झी का घ्रदे से आभ़ार भ्यक्त करते हैं कि इंद्रिये मन्तरी माने सी सरवाननत सौभाज़ की अंके दोनों से योकी मन्तरी सिफात MAने शिफात नायग झी को से संतनु ठाको जी को कि राज्ज सरकार गेडर सरकार के साथ मिल करकि इस प्रकार की सुविधा को और ठिस्तार रेने के लिए जिसी प्रकार की कारिक्तरम को आगे बढ़ाने के अऊसिक्ता पड़ेगी। आजिसर्कार का पूरा सयोग इन कारिक्रमों के साथ मिलेगा और मैं रिश्वास के साथ कह सकता हूं कि न यहाँ पर यहाँ किसानों के आमदली को कई बुना बढ़ाने में मदब करेगा बनकी हमारी युवाओं को रोजकार की भेर सारी सम्मामनाओं को भी आगे बढ़ाने में इसने मदब पिलेगी मैं इस कारिक्रम के लिए एक बार फिर से कासी वासियों को और इंसरी चारों चन्पतों को वारानासी, चंदौली, गाजीपूर, वलिया के वासियों के साथ आत्पास के सभी नागरिकों को बढ़ाई देते वे अपनी बाड़े को यहीं पिरां देता हूँ धन्यबाद जय हुआ आपने सुना सीयम योगी आदितनात को जोकी वारानसी पहुचे हुए थे अब खबरों की और बढ़ेंगे कानपुर से खबर है बतादी की सपाविधायक एरफान सोलंकी की पतनी ने प्रेस कॉन्फरिंस की है उनका कहना था कि उनके पती बेगुना है दरसल बच्चों की आतिशबाजी की वजह से जोपड़ी में आग लगी थी इस मामले पर उन्होंने सीसी टीवी फुटेज भी जारी किया है और लोग उसके मतलब ही नहीं इर्फान सोले में से और इजवान में वो जगा खरी दिये वो कभजा का रखी उसके बावजे थे हम लोगों को परिशान किया रहा है हम तो अपने देवर के मां केंदेरी वो अकेली थी उनको परिशान किया रहा है बोट गलत बाद है इस पर दिये हागता गुए था तो हम लोग तारे लोग परिश्वा के मौजूद है और फुट मेरे पती उसके रोग पेसे भारत में देवी देवताओं की कई स्वरूप है और उन स्वरूपों से जुड़ी सैकड़ो मानिताएं है भक्त जिस रूप में इश्वर की आराधना करता है भगवान उसी रूप में भक्त की मनोकामना पूरी करते हैं आज आपको एक ऐसी ही देवी के दर्शन के लिए लिये चलते हैं जिनमें भक्तों की अटूट आस्था है और मानिता है कि यहां अपनी मन्नत का एक ताला परिशानियों का मुह बंद कर सकता है इस रिपोर्ट में लेगें यहां देवी को बंदी देवी के रूप समस्याओं का समाधार देवी के रूपस से पल भर में हो जाता है हम बात कर रहे हैं बारनसी के काशी खंच पेस्तित प्राच्छिंतम मंति्रों में से एक बंदी माता की जिन पाताल की देवी भी गहा जाता है लोगों का विश्वास है कि अगर कोई किसी मुकदमे से परिशान है या फिर जेल में बंद है तो बंदी माता आपकी परिशानी खड़ लेती है बंदी माता का मंदिर बारण से उन्होंने यहां पास किया था मा ने अहिरावण के जेल से भगवान राम और लक्ष्मन को मुपती दिलाई थी जिसके कारण से इस मंदर को बंदी देवी मंदर कहा जाता है इसलिए लोगों का ये भी कहना है कि जिनका कोट में केज चल रहा हो वो यहां आकर अगर मा को चढ़ावा चढ़ाते हैं तो ने केस में जीत हासिल होते है यह मा बंदी का मंदीर है यहां पे मा स्वैंबू है पात्र चेहरा बदलता रहता है मुखवटा बदलता रहता है हर दिन का नाइया 9 दिन जैसे 9 सिंगार होता है नौहरात्र में वैसे मान का 9 रूप का 9 सिंगार होता है और यहाँ पर उनके साथ प्रयाग राज, बेड़ी मादव, उरद मुखी बजरंग दख्षिन मुखी बजरंग वलिए है नाग बासुकी और अच्छे वर्ट यहां पर है मास वाइंबू है बंदी माता प्रयाग राज की मानेता यह है कि जो भी कासी में ब्रिद्ध हो जाता है और मलमास और माग में इलाबा कलबास नहीं कर करते हैं अरजिं लगाते हैं अरो ताला में पूछ कर मांग देटा हूं और पूरा हो जाए masters मेना एक मेना एक दिन दो दिन जब भी जितनी जल्दी मा की प्रिपा हो जाए अगर उनकी मनत पूरी हो जाती है तो आते हैं यहां पर कृतन कराते हैं भोग मा का सिंगार साड़ी पूरा एक मा का पूरा सिंगार का समान लेके आते हैं चड़ावा के रूप में कहा ये भी जाता है कि ये माता सीता का ही रूप है बंदी माता की मंदिर में भक्त ताला चड़ाने आते हैं और मानिता है कि यही ताला चड़ाने से सभी प्रकार के बंदरों से मुप्ती मिलती हैं और सभी कश्टों से छटकारा यहां तक कि जो भक्त, प्रेत बाधा, रोग, पारिवारिक कलह, मुकत्मा या फिर जेल में बंध होने की सित्थी में हैं और माता से मनुकामना की सित्थी मांगते हैं तो यहां पर एक ताला बंद करते हैं उनकी मनुकामना पूरी हो जाती है पर एक बात का विशेश क्याल भी रखना होता है कि जब बनुकामना पूरी हो जाए तो ये तालाग खोल देना होता है मानिता ये भी है कि मां का 41 दिनों तक तर्शन करने से बनुकामना की सिर्थी होती है बंदी माता को कारागार की देवी भी कहा जाता है क्योंकि कारागार में बंद लोगों को भी माता बंधन मुद्दी करती है मानिता है कि भगवान विश्णु के आदेश पर माता यहां आई थी और स्वैम भू मा के मंदिर की सापना भगवान श्रेक्रिष्ट के पुत्र अरियर उतने कराई थी वैसे तो माता कू लाल पुश्प नारियल पूर। इसे के साथ इस खास पेशकर्ष में मेरे साथ बस इतना ही आप देखते रहे आरिया डियर।